हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास टेंथ का chapter pair of linear equation in two variable exercise three point five उसका क्वेश्चन नंबर आज हम लोग थ्री देखेंगे। तो क्वेश्चन नंबर थ्री क्या करें, चलिए देखते हैं। Solve the following pair of linear equations by the substitution method and cross multiplication method. हम लोग को हम लोग को जो लीनियर पेयर इक्वेशन दिया उसको हम लोग कैसे सॉल्व करना है, कौन कौन से मेथड से सॉल्व करना है, एक सब्स्टिट्यूशन मेथड से और एक क्रॉस multiplication मेथड से सॉल्व करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करेंगे। हम लोग जानते हैं कैसे हम लोग सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करते थे, तो चलिए सॉल्यूशन लिख देंगे। ठीक है, सॉल्यूशन में क्या करेंगे, सबसे पहले इसी को जो इक्वेशन दिया इसी को लिख के मान लेते हैं हम लोग eight x five y equal to nine, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं, और जो नीचे वाला दिया है three x plus two y equal to four, इसको इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, बाय सब सबसे पहले बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड लिख लेते हैं, सब्स्टिट्यूशन मेथड। ठीक है, चलिए सब सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करें। अब चलिए हम लोग क्या करते थे, दोनों इक्वेशन में से किसी एक इक्वेशन को लेते थे। चलिए हम इक्वेशन नंबर फर्स्ट को ले लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट। ठीक है, फिर क्या करते थे, दोनों variable में से किसी एक variable का वैल्यू फाइंड करते थे। हम लोग का फर्स्ट के equation eight x plus five y equal to nine, अब दोनों variable में से किसी एक variable का क्या करते थे हम लोग, वैल्यू निकालते थे। तो एट एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइन, फाइव वाई को इक्वल टू इधर भेजेंगे तो माइनस फाइव वाई, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, nine minus five y upon में एट। ठीक है, एट मल्टीप्लाई में था, इधर आएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब चलिए एक्स का वैल्यू आ गया, एक्स का वैल्यू को पुट कर देते हैं हम लोग इक्वेशन नंबर टू में। यहाँ पे लिख देंगे putting the value of x in equation, किसमें, सेकंड में पुट करें तो क्या हम लोग का second equation three x plus two y equal to four है। तो चलिए पुट कर देंगे, थ्री एक्स का वैल्यू कितना है, nine minus five y, nine minus five y upon divide by eight plus two y equal to four. ठीक है, अब चलिए आगे देखते कैसे होगा। चलिए अब इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन माइनस थ्री को फाइव से करेंगे तो fifteen y divide by eight plus two y equal to four. अब क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम तो एट ही आएगा, एलसीएम एट आएगा, एट को एट से डिवाइड करेंगे तो वन टाइम्स में जाएगा, वन टाइम्स को वो सॉरी एट को एट से डिवाइड करेंगे तो वन टाइम में जाएगा, वन को इतना से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, इतना ही आएगा, तो लिख देंगे twenty seven minus fifteen y plus इसके नीचे कुछ नहीं, मतलब कितना है वन, वन से डिवाइड करेंगे एट को तो एट टाइम्स में जाएगा, एट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा sixteen y equal to four. अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करते जो सॉल्व होता है सॉल्व कर देते हैं। ट्वेंटी सेवन देखिए माइनस प्लस माइनस करेंगे, ठीक है, सिक्सटीन वाई में से फिफ्टीन वाई माइनस करेंगे कितना बचेगा, वाई बचेगा, सिक्सटीन बड़ा है, सिक्सटीन के पहले प्लस है इसलिए यहाँ पे प्लस वाई हो जाएगा, ठीक है। इक्वल टू एट को इक्वल टू उधर भेज देंगे, क्या हो जाएगा? मल्टी इधर डिवाइड में था, इक्वल टू इधर मल्टीप्लाई में फोर इंटू एट होगा। चलिए इधर लिख देता हूँ मैं आपके लिए, कितना हो जाएगा? Twenty seven sorry twenty seven plus y equal to हाँ फोर इंटू एट है तो कितना हो जाएगा? थर्टी टू हो जाएगा, ठीक है। अब y बराबर क्या आ जाएगा? थर्टी टू प्लस में है, इक्वल टू किधर जाएगा? माइनस में ट्वेंटी सेवन। Y बराबर कितना आ गया? थर्टी टू में हम लोग ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे तो फाइव बचेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग को y का वैल्यू आ गया, y का वैल्यू को पुट कर देंगे हम लोग इक्वेशन वन में। Putting the value of y in equation किसमें? फर्स्ट में। इक्वेशन फर्स्ट हम लोग का क्या था? Eight x plus five y equal to nine. Eight x plus five y का वैल्यू कितना है? फाइव नाइन, ठीक है। एट एक्स कितना हो जाएगा? Twenty plus twenty five equal to nine. Eight x nine twenty five को इक्वल टू उधर भेजेंगे तो माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। एट एक्स बराबर ट्वेंटी फाइव में से नाइन माइनस करेंगे कितना बचेगा? सिक्सटीन। ट्वेंटी फाइव बड़ा है और इसके पहले क्या माइनस साइन, तो माइनस साइन। एक्स बराबर क्या आ जाएगा? माइनस सिक्सटीन अपॉन एट आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। एट एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन। एक्स बराबर कितना आ गया? माइनस टू। एक्स और वाई का वैल्यू हम लोग का फाइंड हो गया। एक्स बराबर माइनस टू और वाई बराबर वाई बराबर फाइव। अब हम लोग इसको किस मेथड से बनाएंगे? क्रॉस multiplication मेथड से मेथड से। तो यहाँ पे लिख देते हैं हम लोग बाय क्रॉस multiplication मेथड, ठीक है। एक मेथड से सब्स्टिट्यूशन मेथड से हम लोग ने निकाल लिया, हम लोग क्रॉस multiplication मेथड से भी निकालेंगे तो हम लोग का आंसर क्या आएगा? सेम ही आएगा, कुछ अलग नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक बार फिर से इक्वेशन को लिख लेते हैं। Eight x plus five y equal to nine, three x plus two y equal to four, ठीक है। इसको हम लोग क्या करेंगे, चलिए थोड़ा इसको सॉल्व कर लेते हैं, जनरल फॉर्म में लिख लेते हैं। तो जनरल फॉर्म में कैसे आएगा? Eight x plus five y nine है, इक्वल टू किधर आएगा तो माइनस नाइन, क्या बचेगा? Equal to zero. Three x plus two y four equal to किधर है, इक्वल टू किधर आएगा तो minus four equal to zero, ठीक है। जनरल फॉर्म में हम लोगों ने लिख लिया। इसको इक्वेशन नंबर वन दे देते हैं, या तो दे दीजिए या तो नहीं दीजिए तो भी चलेगा। चलिए दे देते हैं, इसको हम लोग दे देते हैं, इसको वन दे देते हैं, इसको टू और इसको थ्री और इसको फोर। चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे किससे, बाय क्रॉस मल्टी multiplication मेथड से। कैसे सॉल्व करते हैं, एक्स बराबर क्या लिखेंगे हम लोग, फॉर्मूला आप लोग को मैंने बताया था क्या होता है, फॉर्मूला क्या होता है, B one into C two, ठीक है, B one into C two minus फिर क्या होता है B two into C one equal to y upon क्या हो जाएगा A two C one minus A one C two, ठीक है, इक्वल टू इधर क्या हो जाएगा वन, ठीक है।
कांस्टेंट के लिए वन लिखेंगे, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा A one B two minus यहाँ पे हो जाएगा ए टू बी वन, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे। देखिए आपको फॉर्मूला याद है तो भी चलेगा, और फॉर्मूला याद नहीं है तो एक मैं बता दे रहा हूँ कैसे करना है। चलिए इसमें अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आप सीधे वैल्यू पुट कर दीजिए। जैसे बी वन, बी वन क्या हो जाएगा, फर्स्ट इक्वेशन का वाई का कोफिशिएंट, ठीक है। और सी, सी टू क्या हो जाएगा, सी टू हो जाएगा हम लोग का, सॉरी थर्ड इक्वेशन का होगा, क्योंकि हम लोग थर्ड इक्वेशन माने इसको। और ये सी टू क्या हो जाएगा, फोर्थ इक्वेशन का कांस्टेंट टर्म। बी टू क्या हो जाएगा, सेकंड इक्वेशन का, सॉरी फोर्थ इक्वेशन का वाई का कोफिशिएंट। सी वन क्या हो जाएगा, थर्ड इक्वेशन का कांस्टेंट टर्म, ठीक है। आप लोग ऐसे पुट करके भी लिख सकते हैं, जानते हैं इसको ए वन कहते हैं, इसको बी वन और इसको सी वन, इसको A two B two C two, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या करेंगे, चलिए जैसे कि एक्स है, हम लोग क्या करेंगे, देखिए एक्स, जब भी एक्स का निकालेंगे तो एक्स वालों को क्या करेंगे, छिपा देंगे, फिर जो बचा उसे क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, इसको इससे और इसको इससे। चलिए कर देंगे, फोर को फाइव से करेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी, प्लस माइनस माइनस, तो कितना आ गया माइनस ट्वेंटी, फॉर्मूला का माइनस लिख देते हैं। अब देखिए बी टू सी वन, देखो यहाँ पे ऐसे हो गया, ठीक है। अब देखिए इसको इसको करेंगे, देखिए बी टू आ गया, सी वन भी आ गया, ठीक है। बी टू देखिए B two C one, B two और सी वन हो गया, ठीक है। मल्टीप्लाई कर देंगे कितना होगा, टू नाइन जा एट, टू नाइन जा कितना हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन, ठीक है। और ये प्लस माइनस माइनस, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे क्या, माइनस एटीन, ठीक है। चलिए इक्वल टू वाई बराबर क्या हो जाएगा, फिर से देखिए अब वाई में आ गए तो वाई को छिपा देंगे, ठीक है, वाई को छिपा देंगे। अब देखिए ऐसे इधर से मल्टीप्लाई करेंगे इसको इससे, तो थ्री को नाइन माइनस नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी सेवन। देखिए A two C one, A two ये है, सी वन ये है, ठीक है। ऐसे मल्टीप्लाई कर दिए कितना आया, नाइन थ्री जा twenty seven, minus twenty seven हो जाएगा, क्योंकि नाइन के पहले क्या है, माइनस है। अब देखिए हो गया, फॉर्मूला का माइनस दे देते। अब फिर से देखिए इसको ढापे रहेंगे, छिपा के रखेंगे, फिर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, फोर, फोर एट जा थर्टी टू, माइनस लगेगा क्योंकि माइनस इधर, ठीक है, वन। अब देखिए कांस्टेंट टर्म में आ गए तो कांस्टेंट को छिपा दीजिए और इधर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए क्या है, B A one B two, A one B two, ठीक है, ऐसे मल्टीप्लाई कर दीजिए कितना हो जाएगा, सिक्सटीन हो जाएगा, एट टू जा सिक्सटीन, फॉर्मूला का माइनस, फिर क्या हो जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए थ्री फाइव जा फिफ्टीन, देखिए ए टू था और बी वन था, हो गया। अब चलिए इसको मैं नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ आपके लिए। तो चलिए मैंने आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख दिया। आप क्या करेंगे, चलिए देखिए यहाँ पे एक्स है, एक्स लिख देते हैं, ठीक है। देखिए minus twenty minus into minus क्या होता है, प्लस एटीन हो जाएगा, इक्वल टू इधर क्या है, y upon minus twenty seven minus minus plus thirty two equal to क्या हो जाएगा, देखिए वन है, माइनस कर सिक्सटीन में से फिफ्टीन माइनस कर देंगे कितना बचेगा, वन। अब देखिए इसको सॉल्व कर देंगे, एक्स अपॉन में क्या आ जाएगा, देखिए माइनस ट्वेंटी में से एटीन माइनस करेंगे कितना बचेगा, माइनस टू, ठीक है।
ट्वेंटी बड़ा ट्वेंटी के पहले माइनस, इसलिए माइनस। अब देखिए y बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, minus plus minus thirty two में ट्वेंटी सेवन माइनस करेंगे कितना बचेगा, फाइव। प्लस इसलिए लगेगा क्योंकि थर्टी टू बड़ा है, उसके पहले प्लस साइन है। देखिए हम लोग नीचे में वन नहीं लिखते, ठीक है, ऐसे लिख देंगे, इसका मतलब भी समझ आता है कि नीचे वन है, ठीक है, तो हम लोग इसको सीधे ऐसे लिख देंगे। अब चलिए इसको क्या करेंगे, देखिए अब हम लोग इसको इसको कंपेयर कर लेंगे, ठीक है, इसको और इसको कंपेयर कर लेते हैं, क्योंकि हम लोग का तीनों क्या इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ठीक है, तो ये भी इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा। तो हम लोग सबसे पहले इसको और इसको इक्वल कर लेंगे, x minus sorry x by minus two equal to one, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे कितना हो जाएगा, x बराबर कितना आ जाएगा, माइनस टू। अब इसी प्रकार से यहीं पे बगल में मैं निकाल देता हूँ, y upon five equal to one, cross multiply कर देंगे कितना आ जाएगा, y बराबर इसको इधर मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, फाइव, ठीक है, आंसर आ गया। देखिए इससे पहले भी हम लोग का x बराबर माइनस टू था, y बराबर फाइव था, यही हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.